जय हिंद दोस्तों, मैं Ranveer Singh स्वागत करता हूँ फिर से आप सभी का आपके परिवार math and GS classes में। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, Reasoning practice set या टेस्ट सीरीज आप कह सकते हैं इसको, rrb ntpc के लिए है और साथ ही साथ group D, delhi police, MP police जो भी आने वाले हैं, एसएससी, सीएचएसएल सब में सबके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को subscribe कर लें। उससे पहले वीडियो को शुरू करते हैं, है ना। तो उससे पहले आप वीडियो को Like कर दीजिए क्योंकि लास्ट में आप भूल जाएंगे। और हाँ, ये एक चीज़ है, हम लोग इसमें पूरा पूरा तीस तीस देखेंगे, ठीक है, पूरा तीस क्वेश्चन हम लोग कवर करेंगे। और ठीक है, फिर चलिए शुरू करते हैं। जनरल इंटेलिजेंस एंड Reasoning, यहाँ से वो तो अलग अलग आता है, तीस क्वेश्चन है इसमें से, तो मैं ऐसे इकहत्तर सेट में अलग से दे रखा है, तो इस तरीके से देखिए नीचे दिए गए चार विकल्पों में से विषम की पहचान करेंगे। जो नॉर्मल से है, टफ से है, सारे सारे मिलेंगे, टफ वफ कुछ नहीं होता है, बस समय बचाना होता है। नीचे दिए गए चार विकल्प में से विषम की पहचान करना है, गैंडा, शेर, बाघ, भेड़िया। तो इसमें से ऐसा कौन सा है जो इनमें से अलग है? तो देखिए शेर, भेड़िया और बाघ ये सारे के सारे मांसाहारी हैं, जबकि गैंडा मांसाहारी नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? गैंडा। ठीक है, यहाँ मांसाहारी का ही कॉन्सेप्ट है। आगे चलते हैं। इन विकल्प में से उस चित्र का चयन करें जिसके साथ चित्र सी का सही संबंध है, जो आकृति बी ए के बीच है। तो बी और ए के बीच है, बी ए के बीच है और कह रहा है कि चित्र सी का वही संबंध है जो ए और बी का है। तो देखिए इसको, इसको क्या किया गया है, पहली बात तो इसको एक सौ अस्सी डिग्री घुमाया हुआ है, ठीक है। एक सौ अस्सी डिग्री घुमाने के बाद भी इनको चेंज किया है। ये एरो एक सौ अस्सी डिग्री हम लोग जब इसको घुमाएंगे तो ये यहाँ आ जाएगा तीर, ये यहाँ आ जाएगा, और जबकि ये यहाँ रखा गया है ऐसे बदल करके, ठीक है। ऐसा ही इसमें हम लोग करते हैं। देखिए पहले एक सौ अस्सी डिग्री, डिग्री घुमाइए इसको, तो एक सौ अस्सी डिग्री घुमाएंगे। और हाँ ये भी देखिए इसके अंदर जो है क्या बन गया, आयत बन गया। पहले क्या था, वृत्त था, ठीक है। तो वृत्त इस कोने पर था, सॉरी इसमें तो वृत्त था ही नहीं, वृत्त तो अपने पास से लेके आया है और फिर इसमें वृत्त लगा दे रखा है। तो इसमें क्या कर सकता है भाई, इसको पहली बात तो नाइन्टी डिग्री ये घुमाया हुआ है, वन एटी डिग्री, ठीक है, वन एटी डिग्री घुमाया है, और उसमें से वो चीज़ उठाएंगे जो एक्चुअल में उस चित्र में नहीं है। देखिए यहाँ पे सर्कल था और यहाँ पे, अच्छा हाँ ये है, उस कोने पे है, तो ये वाला उठा के यहाँ रखा हुआ है।
तो इस कोने पे ये था तो इसको ये रख देगा, ठीक है। ये दो जगह पे है। अब हमें समझना यह है कि इसको सिर्फ एक ही को काउंट करेंगे तो देखिए ये एक्चुअल में आना यहाँ चाहिए था, लेकिन ये कहाँ, यहाँ रखा गया है, ठीक है। तो इस हिसाब से हम लोग भी इसको कैसे कर देंगे, यहाँ पर ऐसे रख देंगे। तो देखिए ऐसा कुछ है, तो इस तरीके का है, तो इसको ऐसे घुमा दिया है और ये ऐसे है। तो इस ये जो है ये सही संबंध नहीं दिखा रहा है। पहली बात तो इसमें तीर भी आ गया है, तो तीर आया है तो किस तरीके से देखिए ये सर्कल है, सर्कल का तो कोई मतलब नहीं है, तीर है तो इसको इस तरीके से तीर को कर रखा है। तो दूसरे और चौथे में जो आंसर हो जाएगा आपका, थोड़ा सा यही समझने वाली बात है, इसका आंसर जो होगा दो, क्योंकि ये जो इसको जो है ऐसे घुमाएंगे ना तो इस तरीके का बनेगा, तो ये है, बाकी ये गलत हो गया है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यही है, इतना टाइम भी देने की जरूरत नहीं थी इसमें, लेकिन कोई बात नहीं है। नीचे दिए गए नामों में से विषम को पहचाने। जिम कार्बेट, रणथंभौर, बांधवगढ़, तुंगभद्रा। देखिए आप अब यहाँ पे आपका जीके का भी टेस्ट हो जाएगा, है ना, जनरल स्टडीज भी ध्यान दी जाएंगी। <clears throat> देखिए क्या है, जिम कार्बेट, रणथंभौर और बांधवगढ़, ये सारे के सारे क्या हैं, नेशनल पार्क हैं। ध्यान से देखिए, सारे के सारे क्या हैं, और नेशनल पार्क हैं, या हम कहते हैं वन वन्य प्राणी अभ्यारण्य है। जबकि तुंगभद्रा क्या है भाई, वो एक नदी है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, तुंगभद्रा ही होगा, ठीक है, बस ये अलग है। नीचे दिए गए नामों में से विषम को पहचानना है। H D F C, I C I C I, I D B I, SEBI, P N B, B O B में से विषम को पहचानना है। B I O, U C O, H S B C. देखिए ये भी जबरदस्त क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है विषम को चुनना है। देखिए I D B I, U C O, H S, H S B C, ये तो ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे ध्यान देना है ये जो सेबी है, सेबी जो है इन सबसे अलग है, ठीक है। ये सारे के सारे क्या हैं, बैंक के नाम है, जबकि सेबी आपका क्या हो जाएगा, इसे हम कहते हैं आमतौर पे विनियामक बोर्ड होता है ना, भारतीय प्रतिभूति विनियामक बोर्ड है, तो ये अलग है, ये सारे के सारे बैंक हैं, ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे आप।
वो थोड़ा सा भाई उसमें मेमोराइज्ड होना चाहिए। नीचे दिए गए नाम निश्चित तर्क से संबंधित हैं। विकल्प में से उस नाम का चयन करें जिसे नामों में जिसे नामों के इस समूह का हिस्सा बनाया जा सकता है। तारापुर, कुंडलकुलम, कैगा, काकरापार, कलपक्कम, नरोरा। और क्या कहा है भाई ये? निम्न दिए नाम निश्चित तर्क से संबंधित है। विकल्पों में से उस नाम का चयन करें जिसे जिसे नाम के इस समूह का हिस्सा बनाया जा सकता है। अच्छा, इस समूह का हिस्सा बनाया जा सकता है तो इसको रावत भाटा जोड़ देंगे और क्या करेंगे भाई, इसमें क्या है, ज्यादा सोचने वाली बात ही नहीं है। देखिए कोयना, उकई, भाखड़ा, नांगला ये जो है इससे ये बांध हो जाएंगे, लेकिन तारापुर महाराष्ट्र का विद्युत संयंत्र है, है ना, तापीय विद्युत संयंत्र। फिर कुंडल कुनम, और कुंडल कुनम जो होगा आपका कर्नाटक का, उसके बाद कैगा, काकरापाड़ा, है ना, तो काकरापाड़ कहाँ का हो जाएगा भाई? और काकरा पहाड़ पहाड़ जो हो जाता है गुजरात का ही है, है ना। नरोरा, कलपक्कम तमिलनाडु, कल्पक तमिलनाडु का है कलपक्कम, है ना। रावत भाटा, तो रावत भाटा आपका रावत भाटा का है, गुजरात राजस्थान का है ना, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे आपके विद्युत संयंत्र हो जाएंगे, तो इसलिए उसको एक समूह हम लोग बना पाते हैं। 25 पर्यटकों के समूह में से 10 गुजराती बोल सकते हैं, 12 मराठी बोल सकते हैं, 5 गुजराती के साथ ही मराठी भी बोल सकते हैं। उन लोगों की संख्या ज्ञात करें जो न तो गुजराती और न ही मराठी बोल सकते हैं, दोनों नहीं बोल पाएंगे वो लोग, ठीक है। तो न तो गुजराती और न ही मराठी, इनको जोड़िए। पहली बात तो 10 और 12 22 हो गया। 22 में से आपको करना क्या होगा भाई, 22 में से आपको 5 घटाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों में कॉमन जोड़ लिया गया है। तो बचा कितना हमारे पास, 17। 25 में से अब 17 घटा लीजिए, बच्चे कुछ नहीं बोल पाएंगे बेचारे, तो कितना हो जाएगा, 8 लोग। करेक्ट आंसर 8। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अक्टूबर महीने में मोटरसाइकिलों की बिक्री इस बात पर निर्भर करती है कि पिछले कुछ महीनों में मानसून कैसा रहा है। भारत के अधिकांश हिस्सों में चालू वर्ष में वर्षा अपेक्षा से अधिक हुई है। उपरोक्त में से उपरोक्त से मोटरसाइकिल विनिर्माण कंपनी के संदर्भ में निम्न में से कौन सा निष्कर्ष निकला निकाला जा सकता है? ठीक है, ध्यान से समझिए, इसको पढ़ के हमें इसका आंसर करना होता है ध्यान से, ठीक है।
अब देखिए क्या है, लाभ प्रदत्त प्रदत्ता बढ़ाने के लिए कंपनियाँ मोटरसाइकिल की कीमतें बढ़ाएँगी, कंपनियाँ लागत को कम करने के लिए जनशक्ति को कम कर देंगी। यदि कीमतें अपरिवर्तित बनी रहती हैं तो भी कंपनी का राजस्व बढ़ेगा। प्रत्येक कंपनी की बाजार हिस्सेदारी में से अच्छी बिक्री से वृद्धि होगी। तो एक चीज ध्यान देने वाली बात है, यहां पर सीधा सीधा बोला है कि मानसून पर फर्क, मानसून से फर्क पड़ता है, ठीक है। तो यहां पे तो देखिए, यदि कंपनी और यदि कीमतें अपरिवर्तित बनी रहती हैं, कीमतें सेम रहेंगी तो भी कंपनी का राजस्व बढ़ेगा, तो भी कंपनी का राजस्व मतलब कुछ तो बिक्री होएगा ही, बात समझ में आ रही है। तो बिक्री बढ़ती है तो भी इसका यानी कि कीमतें सेम रखेंगे तब भी क्या हो जाएगा, राजस्व बढ़ता रहेगा। बाकी कोई असेट नहीं हो रहा है। देखिए मोटरसाइकिल की कीमतें बढ़ाना ठीक नहीं है कि कंपनियां लागत को कम करने के लिए जनशक्ति को कम कर देंगी, जनशक्ति को कम कर दोगे यानी कि मैन पावर, तो भी कहाँ आपका काम होएगा ही नहीं। प्रत्येक कंपनी की बाजार हिस्सेदारी में अच्छी बिक्री से वृद्धि होगी, इसमें कोई मतलब नहीं है, तो ये करेक्ट आंसर होगा। इसको एक बार फिर से आप पुनः समझ लेंगे। ये ऐसे प्यारे से क्वेश्चन होते हैं जो पता भी नहीं लगता है और गलत करा लेते हैं, ठीक है। और यदि हाँ बात नहीं समझ आई तो फिर से देखिए, अक्टूबर महीने में मोटरसाइकिलों की बिक्री इस बात पर निर्भर करती है, अक्टूबर की बात है कि पिछले कुछ महीनों में मानसून कैसा रहा है, और इस बार जो मानसून है कैसा रहा है भाई, अपेक्षाकृत अधिक बारिश हुई है, ठीक है, इसलिए तो कंपनी इसमें क्या होगा, आप रेट सेम रखिए, ठीक है, तो भी बिक्री जब ज्यादा होगा तो सीधी सी बात है आपका फायदा होगा। यदि ए प्लस बी का मतलब होता है ए बी का पति है, ए बी का पति है, तो देखिए बी और ए ऐसे संबंध बनाएंगे हम लोग, ठीक है, पति ये है, और हैज का मतलब होता है ए बी का भाई है। अच्छा, इसमें क्या पूछा है, दिए गए कथन का अर्थ क्या, इसमें पहले हमें ये डायरेक्ट उसको हम लोग अलग अलग नहीं करेंगे। ये देखिए बी ए की बेटी है, बी ए की बेटी है, तो नीचे दिए गए कथन का अर्थ है विकल्पों से चुने। अर्थ क्या है, विकल्पों से चुने। यदि बी ए की बेटी है, बी क्या है, ए की बेटी है, तो अब देखिए ये है रिलेशनशिप बनाया हुआ, ठीक है। अब हम यहां से बनाना शुरू करते हैं। ये आर और पी इनका सबका आपस में जो है ए बी का ही ऐसे हम संबंध दिखाएंगे। तो देखिए हैशटैग का मतलब है ए बी का भाई है, यानी कि आर पी का भाई है, ठीक है। प्लस का मतलब होता है पी क्यू, प्लस कहाँ गया, पी क्यू का पति है, नहीं, हाँ पी क्यू का पति है, क्योंकि पीछे यही है ना, तो पी जो है क्यू का पति है, तो ये पति है, ठीक है, ये पत्नी है। इतना इस अभी संबंध जो है बराबर ही है। आगे एट द रेट का मतलब होता है बी ए का बेटा है, जो बी है, बी मतलब ये, यानी एस क्यू का बेटा है, तो एस जो है क्यू का बेटा है, है ना, तो इसका भी बेटा ही होगा, ठीक है। डॉलर का मतलब क्या होता है, बी ए की बेटी है, बी ए की बेटी है, यानी कि टी, टी किसकी बेटी है, एस की बेटी है, टी किसकी बेटी है, एस की बेटी है। ध्यान से देखिए, बी ए की बेटी है तो ए पहले है ना, तो ए यानी कि टी एस की बेटी है। पूछा क्या भाई साहब, पूछा है तो नीचे का अर्थ है आर एस के दादा हैं, आर एस के दादा बिल्कुल नहीं है, चाचा होंगे। पी टी का चाचा है, पी टी का चाचा नहीं होगा, वो दादा है, ठीक है। एस पी का पोता है, एस पी का पोता नहीं है, टी क्यू की पोती है, टी जो है वो क्यू की पोती है, ये सही है, करेक्ट आंसर चार। देख रहे हैं कितना प्यारा सा क्वेश्चन है, टाइम कितना प्यार से कंज्यूम करा रहा है। ऐसे हम लोग आमतौर पे क्वेश्चन जो है इसको हम लोग चार से स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। इसको जब मैचिंग कराना हो तो पीछे से स्टार्ट करिए, कोई जरूरी भी नहीं है, ए बी में भी होता है। तो इस तरीके से हम लोग संबंध इसका बना लेंगे। और हाँ, रिश्ते जब आप बड़े हो तो आप रिश्ते ऊपर ले जाएं, छोटे हो तो नीचे ले आएं, और बराबर हो तो बराबर में रखेंगे, तो उससे जो है असुविधा नहीं होती है, ठीक है। ऐसे आप फ्री डायग्राम बना सकते हैं निसंकोच। नीचे दिए गए कथनों को पढ़ें। सभी छात्र शिक्षक हैं, ठीक है, सभी छात्र शिक्षक हैं, शिक्षक बड़े वाले हैं, ठीक है। सभी छात्र जो है ये छात्र हैं, सभी छात्र क्या है, शिक्षक हैं। कुछ शिक्षक प्रधानाचार्य हैं, कुछ शिक्षक प्रधानाचार्य हैं, प्रधानाचार्य हैं। दिए गए विकल्प में से कौन सा निष्कर्ष तार्किक रूप से उपरोक्त कथनों का अनुसरण करता है? कुछ छात्र प्रधानाचार्य हैं, कुछ छात्र प्रधानाचार्य हैं, ऐसा कुछ लिंक तो है नहीं। आप इसको अगर बड़ा भी बनाते हैं तो भी भाई शिक्षक की बात करा था इसने है, और सभी और सभी छात्र शिक्षक है ना, तो ठीक है, सभी छात्र जो है शिक्षक हो जाएंगे। अभी यहां तक कोई अभी मुझे रिलेशन मिला नहीं, ठीक है, तो कोई मतलब ही नहीं। सभी प्रधानाचार्य शिक्षक हैं, सभी प्रधानाचार्य शिक्षक कहाँ है यार, थोड़े बहुत है ना, तो खत्म। कुछ प्रधानाचार्य शिक्षक हैं, हाँ कुछ प्रधानाचार्य जो हैं वो शिक्षक भी हैं, तो करेक्ट आंसर ये हो गया। देखते हैं अभी सभी छात्र प्रधानाचार्य हैं, बिल्कुल नहीं होंगे, करेक्ट आंसर तीसरा।
नीचे दिए गए कथनों को पढ़ें। सभी घोड़े गधे हैं, मतलब हद हो गया यार, गधे जरूर बनाते हैं सब घोड़ों को, है। देखिए सभी घोड़े क्या हैं, गधे हैं, गधे बड़े वाले हैं, ठीक है। सभी गधे बंदर हैं। अरे यार अब तो यहां बनाऊंगा मैं, ये देखिए ये घोड़े हैं, हॉर्स, डंकी, और फिर क्या कह रहा है, सभी गधे बंदर हैं और सभी गधे मंकी हैं। कोई बंदर बाघ नहीं है, कोई बंदर बाघ नहीं है, तो बाघ अलग बन जाएगा, क्या मतलब है भाई। तो नीचे दिए गए निष्कर्ष का निकालना है। सभी घोड़े बंदर है, सभी घोड़े बंदर हैं, हाँ सही बात है, ये तो है, सही है। कुछ गधे बाघ हैं, कुछ गधे बाघ, बाघ से कोई मतलब नहीं भाई, वो तो अलग अलग है, कोई मतलब नहीं है। कुछ बंदर घोड़े हैं, कुछ बंदर घोड़े हैं, हाँ जो बंदर का कुछ भाग है वो घोड़ों का है। तो इस तरीके से ये भी आपका हो जाएगा भाई। आ, कुछ बंदर घोड़े हैं। आगे देखते हैं, कुछ बंदर गधे हैं, कुछ बंदर गधे भी हैं, सही बात है, तीनों सही है, लेकिन कौन सा होगा इसमें? A C D, correct answer चार। आगे, अगर सेलेक्ट शब्द का मान चौसठ लिखा जाए तो मास मैटर को कैसे लिखा जाएगा? चौसठ लिखा जा रहा है, पहले देखते हैं योग करके, है ना, तो I think इसको योग ही करना चाहिए। चलिए देखते हैं भाई, और हम लोग जोटी से देखते हैं तो एस का हो जाएगा उन्नीस, उन्नीस प्लस ई का पाँच और जे के एल यानी कि जे का होता है दस, के एल बारह प्लस पाँच प्लस तीन और प्लस बीस, जोड़ते हैं भाई। देखिए ये बीस, चालीस और पचास, साठ, चौसठ, हाँ जोड़ जोड़ा ही है, ठीक है, जोड़ा है, तो इसको भी हम लोग जोड़ेंगे। तेरह प्लस एक प्लस बीस प्लस बीस प्लस पाँच और प्लस आर का कितना हो जाता है भाई, आर एस टी यानी कि अट्ठारह होता है ना, बीस बीस चालीस और इसको हम जोड़ देंगे चालीस अस्सी, मतलब अभी यहाँ एक बचा है, अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे और बानबे बानबे पाँच। अरे क्या कर रहा हूँ यार मैं, ऐसा तो कुछ ऑप्शन ही नहीं है, कुछ ज़्यादा जोड़ रहा हूँ क्या? इनका सब तो हम लोगों ने जोड़ा ही था, चौंसठ आया। तो मीटर को कैसे लिखा जाता है, तो इस हिसाब से तो अच्छा मैं डबल डबल जोड़ लिया था, ठीक है। बीस बीस चालीस और इसको जोड़ेंगे यानी कि इसमें से हम दो ले आएंगे तो ये भी हो जाएगा साठ, यहाँ एक सत्तर, सत्तर और एक दो बहत्तर, बहत्तर में पाँच सतहत्तर, सतहत्तर है यार, इतना ज़्यादा कैसे जोड़ दिया था मैं। राजीव का स्थान अपने वर्ग में, अपने वर्ग में ऊपर से इक्कीसवां तथा नीचे से अट्ठाईसवां है। कक्षा में कुल कितने छात्र हैं? तो देखिए इसको हम लोग जोड़ देंगे तो टोटल, टोटल जो बच्चों की संख्या है अड़तालीस है। कैसे? देखिए जब अलग अलग दिशाओं में है तो ऐड करके माइनस वन कर दीजिए तो करेक्ट आंसर अड़तालीस बच्चे है ना, इसको जोड़ेंगे तो। आगे निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? सात पांच इक्कीस तेईस और यहाँ पे जगह है, यानी कि देखिए यहाँ पे सात अगर दो का अंतर देखें, फिर यहाँ पे अगर हम भूल जाएं, फिर यहाँ पे दो का अंतर है, फिर उसके बाद इकहत्तर है, इकहत्तर में फिर यहाँ दो का अंतर करेंगे तो सेवन नाइन हो जाएगा। अगर इस तरीके से देखा जाए तो ये करेक्ट आंसर इसका तुरंत आ जा रहा है, है ना, ज़्यादा कुछ करने की भी जरूरत नहीं है। तो बस हो गया, और क्या करेंगे। सादृश्य, सादृश्य युग्म को पूरा करें। आठ अट्ठाईस पंद्रह, अच्छा ये मैथमेटिकल Reasoning का आ, मतलब मुझे समझ में आ रहा है। अच्छा इसको देखिए आठ बटे अट्ठाईस बराबर पंद्रह बटे एक्स, इस तरीके से भी सॉल्व किया जा सकता है मे बी, है ना। तो क्या करेंगे हम लोग, देखते हैं सॉल्व करके। चार सत्ते अट्ठाईस और यहाँ पे चार दूनी आठ, तो बिल्कुल नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। फिर यहाँ संबंध बनेगा ही नहीं, है कि नहीं। अब हम लोग दूसरा इसमें आ, मतलब ढूंढते हैं। जैसे जिस प्रकार ये संबंध है, जिसका संबंध है इससे, तो कैसे हो जाएगा। अगर हम आठ त्रिक चौबीस प्लस चार कर रहे हैं तब तो ठीक है, तब पंद्रह चक्कू साठ प्लस चार, तो चार कहाँ हो रहा है। और, और क्या हो सकता है, आठ दूनी सोलह माइनस एक और अट्ठाईस का अगर हम दो से गुणा कराएं और माइनस एक करें तब भी नहीं हो रहा है। हम्म, अब यार यहाँ पे क्या किया जा सकता है, आठ का अट्ठाईस से संबंध है, जिस प्रकार उस प्रकार इसका भी होना चाहिए।
आठ त्रिक चौबीस, हाँ यही करूंगा मैं, आठ त्रिक चौबीस प्लस देखिए तीन से गुणा कराएंगे और प्लस इसका आधा जोड़ देंगे, आधा मतलब आधा नहीं जोड़ेंगे, चार जोड़ देंगे। आठ त्रिक चौबीस, चार अट्ठाईस, तो पंद्रह चक्कू, पंद्रह तय पैंतालीस, पैंतालीस में चार जोड़ देते हैं, वही करना है, उनचास आ जाएगा। ठीक है, इसका संबंध यही बनेगा भाई। देखिए इतना टाइम हम लोगों को लग भी जा रहा है, अरे वापस कैसे जा रहे हैं हम लोग। हाँ ये हो गया था। अब हम लोग आते हैं पिचासी पे। पांच लड़कों की औसत आयु पच्चीस वर्ष है, उसमें से दो की औसत आयु बारह वर्ष है, तो शेष तीन की औसत आयु कितनी है। ध्यान से देखिए, सबकी जो है कितना है, सबकी आयु जो है पच्चीस वर्ष है, तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, ये सबकी उम्र हो गई। ठीक है, तो दो लोगों की चौबीस है तो बारह दूनी चौबीस, ये मैं उम्र डायरेक्ट निकाल रहा हूं। तो बचा हुआ का निकालेंगे हम लोग एक जीरो एक, एक सौ एक, और कितने लोग थे, तीन लोग थे, तो इनकी औसत आयु निकालेंगे तो हम लोग क्या कर लेंगे भाई, इसका हम लोग गुणा कराएंगे तो वही आ जाएगा, ये आने वाला है, सीधी सी बात है, दशमलव का आ जाएगा, तो ये इनकी औसत आयु हो जाएगी। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। लुप्त संख्या ज्ञात करना है, लुप्त संख्या ज्ञात करना है तो किस तरीके से देखें इसका संबंध कैसे बन रहा है। इसका आधा करके इसमें जोड़ रहा है तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। इन दोनों का पचास, हाँ इन दोनों का योग बटे आधा कर रहा है, देखते जरा इसका, और छः छः बारह और चार इक्कीस, ठीक है, बात समझ में आ गई। देखिए पैंतीस और ये साठ हो जाएगा, आधा उसका तीस, इन दोनों का योग बटे दो, तो इन दोनों का योग बटे दो, अर्थात बटे दो करेंगे तब चौदह आ रहा ना, इसका मतलब क्या है, और जो चौदह आ रहा है बटे दो करने पर नौ और प्लस एक्स के बटे दो करने पर, ऐसे ये एक्स मान लेते हैं ना, तो इनके योग करना चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस में से हम क्या कर लेंगे भाई, नौ घटा लेंगे, कितना बचेगा हमारे पास, बच जाएगा उन्नीस। ठीक है, करेक्ट आंसर उन्नीस आएगा। ठीक है, इस तरीके से मिल जाएगा, ढूंढना पड़ता है। दिए गए उत्तर विकल्प एक दो तीन या चार में से ऊपर दी गई आकृतियों का सही या दर्पण, दर्पण प्रतिबिंब है। दर्पण प्रतिबिंब में क्या होता है, दाएं का बाएं होता है, बाएं का दाएं होता है, और जल प्रतिबिंब यदि कह ले तो ऊपर का नीचे हो जाता है और नीचे का ऊपर। ठीक है, ये ध्यान देंगे। तो सीधी सी बात है, ये तीर हमें इधर चाहिए बस, और ये तीर इधर चाहिए तो यही चाहिए, ये नीचे, तो ठीक है, यहां तक तो दिख रहा है। ये देखिए ये होल वाला है, ये बंद कर दिया तो करेक्ट आंसर तीन होगा ना।
ठीक है, तो अब 87 का क्या हो जाएगा, तीन। अब हम लोग आगे चलते हैं। क्यू की मां आर की बहन और एस की पुत्री है। देखिए सवाल, ये प्रैक्टिस सेट जो है पूरा पूरा देखेंगे तो बेहतर तो रहने ही वाला है, काफी कुछ चीजें सीखने को मिलेंगी, नई चीजें भी मिलेंगी और किसमें हमें थोड़ा काम करना चाहिए वो भी आपको मतलब आप समझ में आएगा। ठीक है, तो देखिए क्यू आर की, क्यू की माँ आर की बहन और एस की पुत्री है। वाओ, ध्यान से देखिए, जो क्यू की माँ है ना वो आर की बहन है, आर की बहन है और एस की पुत्री है, यानी कि ये भी मतलब दोनों बहनें बहनें हैं। तो एस की पुत्री ये वाली है और एस उसकी माता है, तथा एन आर की पुत्री है। अच्छा, एन जो है वो आर की पुत्री है और एम की बहन है, और एम की बहन है। एक मिनट, हाँ एन का ही सेंटेंस कह रहा था, ठीक है। उसके बाद एम एस से क्या संबंध रखती है, एम का एस से, एम का एस से, हमें एस से देखना है, एस से एम का, तो एम कहाँ है, यहाँ। वाओ, इस तरीके से ध्यान दीजिए, ये जो है इसकी लड़की ये है, है ना, तो इसकी भी लड़की तो यही होगी, लड़की लड़की ही है और क्या, लड़की हो सकती है कुछ भी, लड़का लड़की कुछ भी हो, तो उसकी, उसकी जो लड़की होगी वो क्या होगी भाई, इसकी मतलब पोती होगी, है ना। और एम पूछा है एम का एस से संबंध, तो एम का जो संबंध होगा आ, पोता पोती कुछ भी हो सकता है ना, पोता या पोती कुछ भी होगा, तो उसमें पोता पोती नहीं दिया है तो करेक्ट आंसर क्या होगा, आंकड़े अपर्याप्त हैं। ठीक है, तो ग्रैंड चाइल्ड है। आगे चलते हैं भाई। एट नाइन, यदि एक लड़की एक लड़के की ओर इशारा करते हुए कहती है कि वह मेरा दादा, एक चीज मैं बताऊं ध्यान से समझिएगा, जब ऐसे कुछ रिलेशन बनाने हो तो आप ऐसे बनाइए, या जब फटाफट बिना पेन उठाए बनाना हो तो आप अपने रिलेशन में चले जाएंगे तो फटाक से हो जाता है। यदि एक लड़की एक लड़के की ओर इशारा करते हुए कहती है वह मेरे दादा की लड़की का लड़का लगता है, अब ऐसे समझ में आएगा नहीं, मैं बता रहा हूं फिर से। एक जो लड़का है, एक लड़की जो है लड़के की तरफ इशारा करके बोलती है क्या कि वह मेरे दादा का, तो उस लड़की का जो दादा है, दादाजी यहां है, इस लड़की के दादा, दादा की लड़की का, दादा की लड़की का लड़का है। ध्यान से देखिए, तो ये क्या हो जाएगा भाई, लड़की का लड़का है तो वो नाती होगा, नाती होगा ना इस दादाजी का, और इसकी भी ये पोती है, यानी कि ये लड़के की लड़की है, है ना। तो उस लड़की का लड़के से क्या रिश्ता है, तो भाई बहन ही है, है ना। तो पूछा क्या है, लड़की से, लड़की से, तो लड़की क्या कहेगी लड़के को, भाई कहेगी, ठीक है। लेकिन कौन सा, आ, वो फुफे, फुफेरा भाई, हाँ ऐसा वाला, ठीक है। आगे सही गणितीय चिन्ह देकर लुप्त संख्या ज्ञात करें, लुप्त संख्या ज्ञात करें सही गणितीय चिन्ह देकर के। अच्छा, अपने आप जो है सही गणितीय चिन्ह देंगे हम लोग और फिर लुप्त संख्या ज्ञात करेंगे। लुप्त संख्या यहाँ है, हम्म पहले हमें ये भी तो फाइंड करना है, क्या किया जा सकता है यार, पाँच तिया पंद्रह आठ, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, या बटे दो तो उसे दिन बारह, नहीं हो ही नहीं रहा है। हाँ हम मुझे लग रहा है इसको गुणा कराते हैं जरा, आठ त्रिक चौबीस, चौबीस में से पाँच घटाएंगे उन्नीस बचेगा, यहाँ बराबर यहाँ माइनस। ये देखते हैं अभी फाइनल नहीं, अभी देखते हैं। नौ चौको छत्तीस, छत्तीस में से दो घटाएंगे, सॉरी सॉरी नौ छक चौवन, चौकू नहीं है, छः है, नौ छः चौवन, यानी कि नौ से छः में गुणा कराएंगे, चौवन में से दो घटाएंगे बावन, बस भाई बात कंप्लीट हो गया। नौ सत्ते तिरसठ और तिरसठ में से मैं क्या घटाऊं कि तेईस बचे, तो भाई साहब तेईस को ही घटा लो ना, तेईस को ही घटा लीजिए तो आपको पता चल जाएगा क्या घटाना है। करेक्ट आंसर चालीस, ठीक है। तो ऐसे संबंध ढूंढने पड़ते हैं क्विक तरीके से। अब दस और बचे हैं। निम्नलिखित प्रश्न में से वह विकल्प चुने जिसे दी गई श्रृंखला जारी रहती है। श्रृंखला जारी रहती है, एक चीज ध्यान दीजिए, और चलिए अभी इसमें लुप्त नहीं ढूंढना है, श्रृंखला को ही बताना है। इसमें देखिए क्या है, ए सी ई है ना, फिर जे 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 दे रखा है, फिर एस क्यू ओ, फिर बी एक्स टी और नेक्स्ट। तो इसमें इसने किया क्या है, अंकों का से तो कोई मतलब नहीं है, ये बीच में तो बिल्कुल समान दे रखा है, उसके बाद इस तरीके से, तो ए के बाद ध्यान से देखिए ये एक कोई सीरीज बना रहा है, ए बी छोड़ दिया, सी डी छोड़ दिया, ई, इसके बाद एफ और जी छोड़ दिया, एच आई, फिर जे शुरू किया, जो भी छोड़ा है जगह, ठीक है। तो जे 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 कंप्लीट किया और जे फिर के सॉरी एस इधर से आए ओ के बाद पी के बाद क्यू एक गैप किया है, आर के बाद एस यानी वापस इधर से लेके आया, इतना संबंध इसका बनाया है और बीच में ये जे जे कंप्लीट किया। फिर यहां से देखिए मुझे लग रहा है अब यहां से पुनरावृत्ति करना शुरू किया है बी, ठीक है, तो बी करेगा, बी के बाद बी के बाद इसने क्या किया है भाई, ये तो माइनस कर लिया है, यानी इधर से माइनस कर रहा है क्या वो, लेकिन ये जे जे दे करके तो दुखी कर रखा है ना, इसमें इसको जे देने की जरूरत तो नहीं थी, खाली कंफ्यूज कर रखा है ना। सिर्फ पहले पहले अक्षर का मैच करते हैं जरा हम लोग, देखते हैं। मुझे लग रहा है कुछ ऐसा बनना चाहिए, लेकिन ये जे जे डबल दे रखा है ना, तो वो थोड़ा सा मुझे बार बार रोक रहा है। देखते हैं ए और जे में कितना अंतर आता है भाई। ए और जे में इजोटी आता है तो जे दस नंबर पे आता है, एक तो प्लस नौ किया है, ठीक है। और जे के बाद एस आएगा तो कितना आ जाएगा, जे दसवें नंबर पे है और मैं इजोटी ही करूंगा तो आर एस टी नौ, उन्नीसवें नंबर पे एस आएगा तो फिर से प्लस नौ किया है। अब देखते हैं शायद कुछ बात समझ में आने लगी है। फिर उन्नीस में फिर से नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जा रहा भाई, उन्नीस में फिर से नौ जोड़ रहे हैं, प्लस वन करेंगे हम लोग, कितना हो जाएगा अट्ठाईस। तो अट्ठाईस मतलब छब्बीस तक तो मामला खत्म, दूसरे नंबर पे फिर बी आएगा, यानी कि प्लस प्लस किया है। अच्छा वही चीज हम लोग यहां करेंगे प्लस नौ, तो प्लस नौ करेंगे तो ग्यारह नंबर पे आएगा। ग्यारह नंबर पे क्या आता है, जे के बाद के, तो के तो दो जगह पे है। चलिए अच्छा, अब यहाँ पे सी और जे में फिर संबंध जो ढूंढते हैं, सी ए बी सी, सी में इसमें सात किया है, प्लस सात, और जे और क्यू में, जे और क्यू में भी सात ही किया है, यानी कि अब बात समझ में आ गई, क्यू और एक्स में भी साथ ही करेगा, तो मुझे एक्स और टी में भी साथ ही करना है। तो एक्स के बाद एक्स कितने नंबर पे आता भाई, और एक्स वाई जेड, तो चौबीस नंबर पे ये आ गया और प्लस सात जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा भाई, जोड़ते हैं जरा हम लोग, तो इसको जोड़ के कंप्लीट करेंगे तो हम लोग का आ जाएगा इकतीस। इकतीस में से हमें छब्बीस ही घटाना है, यानी कि फाइनली हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हमारे पास बचा कितना है, छब्बीस घटाएंगे तो पाँच, पाँच नंबर पे ई आता है, तो यही हो गया, आप ज़्यादा नहीं ढूंढिए इसमें। बड़ा ये थोड़ी देर में मतलब कंफ्यूज कर रखा था, लेकिन वो संबंध बना रहा है। अभी टीका भी बनेगा, ठीक है, तो टीका बनाएंगे तो बन ही जाएगा। फिलहाल असंगत या बेमेल जोड़ना, सॉरी ढूंढना है, शब्द बताइए। कॉपर, ब्रॉन्ज, प्लेटिनम, जिंक, इनमें से कौन सा बेमेल है? तो ये ब्रॉस को ब्रॉन्ज वो कह रहा है, ठीक है, ये जो ब्रॉस है ना उसको वो ब्रॉन्ज कहना चाहता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये मिश्र धातु है, बाकी जिंक हो जाएगा, प्लेटिनम, कॉपर, ये जो है ये तत्व हैं, मिश्र धातु नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। दिए गए प्रश्न में प्रश्न आकृति के पहले दो आकृति आपस में एक दूसरे से जुड़े हैं, ठीक इसी प्रकार तीसरी आकृति एक दिए गए चार उत्तर आकृति एक दो तीन चार में से किसी एक के साथ संबंधित है, सही विकल्प बताएं। अच्छा देखिए इसमें क्या कर, क्या, कर क्या रहा है, देखिए इसमें त्रिभुज में एक और त्रिभुज बनाया, यहाँ पे सेट कर दिया, एक थोड़ा सा अपने हिसाब से ऐड कर दिया है, उसको वापस लाके यहाँ पे पूरा किया और उसमें एक बढ़ा भी दिया और एक अपने पास से किया है। तो देखिए अब इसको जो डायरेक्ट हम लोग लेके आएंगे इसको जो है एक और कर देगा, है ना, एक और कर देगा, तो ठीक है एक और कर दिया, लेकिन ये जो दूसरा वाला पार्ट है वो क्या इतना रहना चाहिए, वो तो खत्म हो गया ना। इसमें देखिए इसमें आया तो वो डबल हो गया प्लस एक एक्स्ट्रा ऐड हो गया, है ना। उसी हिसाब से ये जो था ये डबल हो गया प्लस एक एक्स्ट्रा और ऐड हो जाना चाहिए था। तो 93 में ऐसा एक एक्स्ट्रा ऐड होने का मतलब हम इसको ये करेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए जिस प्रकार इसका संबंधित से उस प्रकार इसका संबंधित से करेंगे या इसका संबंधित से करें, लेकिन एक चित्र में फिर ऐसे तो ये डबल हो जा रहा है, कोई चेंजिंग नहीं हो रहा इसमें, और ये आधा था तो इसको हम लोग कंसिस्टेंसी आगे नहीं ले जाएंगे, ठीक है। इसका डबल करके कोई एक चित्र आधा कर दिया है, तो इसी प्रकार मैं इसका डबल करके एक चित्र को, लेकिन वो अपनी मर्जी से आना चाहिए था, है ना। और ये यहाँ पर था तो इसको इसने यहाँ कर लिया है, तो ये यहाँ पर है तो मैं इसको चेंज कर लूंगा, दूसरी जगह पे कर लूंगा। तो फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा चौथा ये होगा, ठीक है। इसको देखिएगा थोड़ा सा ध्यान से, आगे चलते हैं हम लोग। यदि आ, जो भी हो टे, टी ए टेंशन नहीं है, मतलब इसको इतना लिखा जाता है, मोन को इतना लिखा जाता है, तो मोस। अब देखिए इसी में से मिल जाते हैं, इसी में से ही मिल जाते हैं। देखिए एम एम आठ आठ होगा, ओ का सात होगा, एन का चार होगा, टी का छः होगा और आई का, आई किस नंबर पे है भाई, पाँच, सतासी चार सौ पैंसठ, सतासी चार सौ पैंसठ, करेक्ट आंसर एक हो जाएगा, ठीक है। आगे निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? एक सौ तिहत्तर, एक सौ उनहत्तर, एक सौ चौसठ, एक सौ चार चार घटाता जा रहा है, चार घटा रहा है, लेकिन यहाँ पे कितना घटा दिया, एक सौ पचपन कर दिया भाई। पाँच छः, यहाँ छः, फिर पाँच, फिर छः, अच्छा पाँच छः पाँच छः किया है। ध्यान से देखिए, अगर मैं इधर से चलूं तो इसमें कितना ऐड किया है, सॉरी माइनस किया है, छः, छः माइनस करेंगे, वापस हम लोग इधर आ रहे हैं, छः माइनस करेंगे तो इतना होगा, और फिर इसमें पाँच माइनस करेंगे तो इतना होगा, छः माइनस करेंगे, छः क्यों, चार कर रहे हैं ना, चार माइनस करेंगे तो इतना होगा। उसके बाद फिर नेक्स्ट पाँच माइनस कर रहा है, फिर नेक्स्ट चार माइनस कर रहा है। ये क्या यार, इसमें इसमें ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं गलत कर रहा हूं? इसमें नौ में से चार गलत घटा रहा था यार, चार ही आएगा, चार पाँच चार पाँच, ठीक है। फिर यहाँ से पाँच कम करेंगे, पाँच घटाएंगे हम लोग, तो इसमें से पाँच घटा लेंगे तो कितना बच जाएगा, छः चार एक, तो एक सौ छियालीस, ठीक है। उसके बाद जो है पुस्तक प्रकाशक, फिल्म निर्माता, तो इसका क्या हो जाएगा, निर्माता मतलब प्रोड्यूसर, करेक्ट आंसर यही हो जाएगा।
निम्नलिखित प्रश्न में से एक ही पासे के की चार स्थितियाँ दर्शाई जा रही हैं। इन आकृतियों को देखें और संख्या को विपरीत संख्या का चयन करें, जैसा कि इस प्रश्न में पूछा गया है। तो प्रश्न में क्या है, पाँच के विपरीत में पूछा है, इस पाँच के विपरीत में पूछा है और हमें बताना है। देखिए किसी को भी आप ले सकते हैं। एक चीज तो देखिए, क्या ये मानक पासा है, तो जोड़ने पर तो भाई सात आ रहा है इसमें, या चले रहने दीजिए, हमें जोड़ना वोड़ना है नहीं क्योंकि दो पासा नहीं दिया, चारों दे रखा है। तो इसको अगर ध्यान से आप देखें तो इसका जो पाँच ये है और यहाँ पर किसी का जिसमें हमें पाँच मिले नहीं है, दो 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 इसमें है, तो दो चार, हाँ इसको कॉमन लेते हैं भाई दो से, ठीक है दो से, तो दो का दो, दो के बाद चार, फिर एक, फिर दो के बाद तीन, फिर पाँच, तो पाँच के विपरीत एक होगा, करेक्ट आंसर एक हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। इस चित्र में आप कितने वर्ग देख रहे हैं? देखिए अभी इसको भूल जाइए, इसको अभी ध्यान मत दीजिए, है ना, और ये लगभग वर्ग ही है। तो हमें पता है एक दो तीन चार दो तीन, मैंने कहा था, ये मैंने ट्रिक बताई हुई थी आप लोगों को कि इसका जो है आप इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा या आप उसको प्लेलिस्ट में ढूंढ लेंगे, है ना, शॉर्ट ट्रिक है। तो देखिए चार तीन बारह, इसका आपस में गुणा, तीन दूनी छः और दो एक कम दो, ये जब एक आ जाता है तो वहां से हम लोग खत्म कर लेते हैं। तो इसको जोड़ेंगे कितना हो जाएगा भाई, छः दो आठ, यानी कि ये टोटल बीस, बीस हो गया। पूछा क्या है, इसमें आप कितने वर्ग देख रहे हैं, तो इसमें हम लोग ये जो है हमारा कुछ वर्ग क्या हमें आयत ही नजर आने लगा है, ये वाला बाहर वाला, ठीक है। तो ये फाइनली जो है आपका बीसी बनेगा, इससे कोई मतलब नहीं है, ये आयत टाइप का लग रहा है, वर्ग पूछ रहा है, तो बीस आ गया डायरेक्ट आंसर। ये हम लोग का ट्रिक है, आप ट्रिक देख लीजिएगा, है ना, वीडियो आपको मिल जाएगा अभी इसके एंड वीडियो मतलब एंड स्क्रीन पे। शाहनाज बाजार जाना चाहती है, वह घर से चलना शुरू करती है जो उत्तर में है, जो उत्तर में है और एक चौराहे में पहुंचती है। वह घर से चलना शुरू करती है जो उत्तर में है, घर से चलना शुरू करती है जो उत्तर में है, क्या बाजार, और एक चौराहे पर पहुंचती है। उसकी बाईं ओर जाने वाली सड़क, यानी यहाँ वो खड़ी है तो उसकी बाईं ओर जाएगी तो इधर जाने वाली सड़क, ठीक है, उसकी बाईं ओर जाने वाली सड़क एक पार्क में खत्म होती है, यानी यहाँ कहीं पार्क होगा, समान रेशियो लेकर चलते हैं हम लोग। और ठीक सामने एक कार्यालय परिसर है। उस चौराहे से बाजार किस दिशा में है? अच्छा, वो फिर पूछ रहा है कि उस बाजार से, नहीं नहीं क्या, उस चौराहे से बाजार वापस किस दिशा में है? तो इसका उस चौराहे से बाजार किस दिशा में है? तो भाई ये तो चौराहा था, ये है बाजार, तो पश्चिम दिशा में होगा, करेक्ट आंसर पश्चिम हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिए, बढ़िया सा है, है ना। जब उसकी बाईं ओर देखिए, शाहनाज बाजार जाना चाहती है, वह घर से चलना शुरू कर रही है, घर से चलना शुरू कर रही है जो उत्तर में है और एक चौराहे में जाकर रुकती है। चलना शुरू कर रही है, उत्तर में जा रही है, एक चौराहे पे रुकी है और एक चौराहे पे पहुंचती है। उसकी बाईं ओर जाने वाली सड़क एक पार्क में खत्म होती है, यहाँ एक पार्क में खत्म हो जाती है और उसके ठीक सामने एक कार्यालय परिसर है, उससे कोई मतलब नहीं हमें। तो और फिर वो क्या कहती है, उस चौराहे से बाजार किस दिशा में है? तो उस चौराहे से बाजार, ठीक है, काम खत्म, पश्चिम में ही है, ठीक है। थोड़ा सा ऐसा कंफ्यूज कर रहा था, ऐसा लग रहा था। लास्ट क्वेश्चन, शब्दों को एक सार्थक तर्कसंगत क्रम में लगाएं और फिर निम्नलिखित विकल्पों से उपयुक्त क्रम को चुनें। तर्कसंगत क्रम में लगाना है। आंध्र प्रदेश, ब्रह्मांड, तिरुपति, संसार, भारत। तो देखिए हम लोग क्या करते हैं, एक्चुअल में हम लोग कभी भी स्टार्ट करिए तो नेचर की ओर से स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले ब्रह्मांड लाइए, ब्रह्मांड के बाद संसार की बारी आएगी, संसार के बाद भारत की बारी आएगी, बाहर के बाद आंध्र प्रदेश की बारी आएगी, आंध्र प्रदेश के बाद तिरुपति की बारी आएगी। ऐसा देखिए कोई संबंध यदि है तो ठीक है, यदि नहीं है तो वापस चले आएंगे। तीन एक पांच चार दो ऐसा, ठीक है, ढूंढिए, आई थिंक यही है।
तो पहले हम लोग यही करते हैं, अगर इन दोनों में होता तो आप इससे इसी को लगाते हैं, ठीक है, बेहतर था। चलिए करेक्ट आंसर, अच्छा अब तो हो ही गया, ये सेट समाप्त हो गया। कैसा लगा सेट कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, और थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर ही दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करने के बाद नोटिफिकेशन जो घंटी है, घंटी को बजा दीजिए ज़बरदस्त तरीके से, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जब भी वीडियो अपलोड होगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।